हेलो फ्रेंड्स, सभी को मेरा नमस्कार। आज हम लेकर के आए हैं कुर्ते की कटिंग एंड स्टिचिंग। तो फ्रेंड्स, ये हमारा सीधा साइड है, यानी कि जो ने, जो मैंने इस टाइम दिखा रखा है वो मेरा उल्टा है, लेकिन मैं इसको उल्टे की साइड कट कर लूँगी। कपड़ा काटते समय, यानी कि कपड़ा काटते समय ध्यान रखें कि हमारा उल्टा कपड़ा किधर से है और सीधा किधर से है। तो फ्रेंड्स, हम इसको इस तरीके से नाप लेंगे। तो नाप हमारा है यानी कि आठ इंच। तो फ्रेंड्स, ये मैंने जो चेस्ट रखूँगी, यानी कि सॉरी, ये ये शोल्डर रखूँगी, शोल्डर रखूँगी मैं आठ इंच, क्योंकि मुझे आठ इंच इसलिए रखना है, ये मेरा कॉलर वाला गला है, बी वाला गला बनाऊँगी फ्रेंड्स मैं, तो इसलिए मैंने शोल्डर आठ इंच रखे हैं और ये मुड्ढे साढ़े छः इंच और चेस्ट मैंने साढ़े आठ इंच। तो फ्रेंड्स, यानी कि सत्रह इंच हमारे चेस्ट हैं। और फ्रेंड्स, ये हमने जो इस टाइम कमर रखी है, कमर हमारी तीस है, तो तीस का चौथाई में आएगा हमारा सात, सॉरी साढ़े सात। तो साढ़े सात मैंने कमर रख दी और ये चाक उतने ही रखने हैं, यानी कि हिप्स हमें उतने ही रखने हैं जितने हमारे चेस्ट हैं, उसी के अनुसार हमें दावन रखने हैं। और एक इंच यहाँ पर एक्स्ट्रा, वो एक इंच जो एक्स्ट्रा ले रहे हैं हम, तो वो तो हमारा फोल्ड हो जाएगा, फोल्ड हमारा हो जाएगा। और मैंने इसकी जो लेंथ रख दी है, लेंथ रख दी बयालीस इंच। तो फ्रेंड्स, मैंने बयालीस इंच इसकी लेंथ रख दी है। और देखो इस तरीके से हम बढ़े, इस तरीके से हमने यानी कि अच्छे से इसकी अच्छे से हमने लाइन लगा ली और निशान लगा लिए, यानी कि लेकिन इसमें हमारे निशान कम दिख रहे हैं क्योंकि हमारा कपड़ा भी ऐसा ही हो रहा है, चौक भी कुछ ऐसी है, लेकिन चौक मुझे दिख रही है वहाँ पर वीडियो से कम दिख रही है। तो फ्रेंड्स, इसमें हमारा चौक का कम निशान दिख रहा है, लेकिन हमारी कटिंग और फिटिंग जो भी है, निशान लगाने बिल्कुल परफेक्ट हैं, हमने बढ़िया लगाए हैं, वो हम बता रहे हैं आपको। तो फ्रेंड्स देखो, हमने इस तरीके से यहाँ पर ये कटिंग कर रहे हैं। जो हमने एक दो लाइन लगाते हैं, यानी कि दो लाइन खींचते हैं हम, तो एक हमारी कटिंग की होती है, एक हमारी फिटिंग की होती है, यानी कि उस पर हम सिलाई लगाते हैं। तो फ्रेंड्स देखो, मैंने इस तरीके से यहाँ पर ये इस तरीके से यहाँ कट कर दिया, क्योंकि हमें फ्रंट पार्ट के मुड्ढे कम गहरे कट करते हैं ना, तो हमने इसलिए दोनों को एक साथ काट दिया और फ्रंट को निकाल देंगे और बैक को भी एक साइड कर देंगे। तो लेकिन फिर से दोबारा से इसके बैक फ्रंट पार्ट के हम मुड्ढे कटिंग कर लेंगे और फिर कॉलर भी, यानी कि सॉरी गला भी कट कर लेंगे। तो हम बी वाला गला बनाएंगे, बहुत ही अच्छा लगता है, अच्छा रहता है ये बी वाला गला, बहुत आसान होता है। देखो कुछ इस तरीके से हमने फ्रेंड्स, अब हम यहाँ से गला कट करेंगे अच्छी फिनिशिंग के साथ। तो फ्रेंड्स इस इस तरह से जो मैं ले रही हूँ, लाइन खींच रही हूँ तो ये मैं चार इंच की खींच रही हूँ। इस टाइम यहाँ पर मैंने चार इंच पे निशान लगाया ये आड़ा, और यहाँ पर मैंने इस टाइम लगाया तीन इंच पे। तो यहाँ मैंने इस सीधा तीन इंच पे लगाया है और वहाँ पर मैंने चार इंच पे लगाया है। तो फ्रेंड्स देखो इस तरीके से मैंने एक आड़ा कट कर दिया और यहाँ से मैं, यहाँ से देखो मैंने तीन इंच पे ये वाला भी कट कर दिया बीस से। तो बीस से हमने तीन इंच पे कट कर लिया, बिल्कुल सेम इसी के अकॉर्डिंग बनाएँगे। अब पहले हम बाजू कट कर लेंगे। बाजू हमने कुछ इस तरीके से कट कर लेनी है। यहाँ पर देखो इसी तरीके से मैं बाजू कट कर लूँगी। इस तरीके से मैंने बाजू कट कर ली है, यानी कि बाजू का निशान लगा लूँगी। बाजू मैं इस टाइम पंद्रह इंच रखूँगी, क्योंकि इसमें मुझे मशीन के द्वारा यानी कि प्लेटें डालनी है और उसको इसके आगे लगाना है बाजू के। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से हम इसको बाजू को कट कर लेंगे, यहाँ पर निशान लगा लेंगे और यहाँ पर भी बीच में भी निशान लगा लेंगे और इधर की साइड भी हम निशान लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स हम कुछ इस तरीके से यहाँ पर निशान लगाने के बाद और यहाँ पर भी निशान लगाने के बाद कुछ इस तरीके से अब हम कट कर लेंगे। देखो हमने ये भी कट कर लिया और यहाँ से भी कट कर लेंगे एक सार करके कुछ इस तरीके से। और यहाँ से भी कि हमें बाजू कितनी चौड़ाई चाहिए उसी के अकॉर्डिंग हम बाजू रख लेंगे, यहाँ से भी कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अब हम इसमें इस तरीके से देखो, ये हमारा बी वाला गला है, तो बी वाला गला हम कुछ इस तरीके से बनाएँगे। देखो फ्रेंड्स हमने यहाँ पर ये यहाँ ला के रोक दिया है, तो एक दो टाकी लगाएँगे हम सिलाई की इस तरीके से, और फिर इस तरीके से लगाने के बाद यहाँ से इस तरीके से ही सिलते चले आएँगे। तो फ्रेंड्स देखो हमने कुछ इस तरीके से यहाँ पर हल्के हल्के कट लगा लेने हैं ताकि आसानी से फोल्ड हो जाए। तो फ्रेंड्स मैंने इस तरीके से यहाँ ही सिलाई लगा लेनी है और तो मैं इस तरीके से सिलाई लगा लूँगी और यहाँ से भी इसी तरीके से सिलाई लगा लेनी है। तो फ्रेंड्स हमने किनारे किनारे ये सिलाई लगा ली और अब इसको हम फोल्ड कर देंगे कुछ इस तरीके से। यहाँ से इस तरीके से हमारा बी वाला गला बनके ये तैयार है। फिर हम इसके शोल्डर जो ज्वाइंट करने के बाद फ्रेंड्स तो बस कॉलर लगा देंगे। तो फ्रेंड्स देखो हमने इस तरीके से यहाँ पर ये गला बना दिया, बहुत ही आसान है ये वाला गला।
देखो इस तरीके से यहाँ रख देंगे हम। और रखने के बाद यहाँ पर इस तरीके से यहाँ मशीन रोक दी और यहाँ हम इसी के अनुसार बिल्कुल इसके अकॉर्डिंग लेके आएँगे सिलाई करते हुए। तो फ्रेंड्स देखो हमने इस तरीके से यहाँ फोल्ड करके ये मशीन यहाँ पर चला दी, यानी कि सिलाई यहाँ पर लगा दी। और देखो इसको भी इसी तरीके से सिलाई लगा देंगे। बहुत ही बेहतरीन हमारा ये बी वाला गला बन के कंप्लीट हो जाएगा। कुछ इस तरीके से देखो हमारा बी वाला गला बन गया है। अब हम इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे। यहाँ से पकड़ करके इसके हम शोल्डर यहाँ से सिल लेंगे। यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी। अब दूसरे शोल्डर पे हम सिलाई लगा देंगे। कुछ इस तरीके से हमने दोनों शोल्डर पर सिलाई लगा देनी है। देखो हमारे दोनों शोल्डर पर सिलाई लग करके कंप्लीट है। अब हम चलते हैं, यानी कि यहाँ बाजू लगा देंगे। बाजू देखो हमने कुछ इस तरीके से रख ली है, सीधा उल्टा का ध्यान रखें और हम बाजू लगाते जाएँगे, बहुत ही आसान है। इस तरीके से इसमें बाजू में थोड़ा कपड़ा हमने ज्वाइंट कर लिया था और यहाँ पर भी इसी तरीके से यहाँ ज्वाइंट कर लेंगे कपड़ा। और यहाँ मैंने ये कपड़ा भी ज्वाइंट कर लिया है और बहुत ही आसान तरीके से है, यानी कि हमारी बाजू कंप्लीट है। देखो ये मैंने मशीन से लंबी चाल करने के बाद कुछ इस तरीके से प्लेटें डल जाती हैं, ये लंबी चाल कर लेते हैं और उसको लंबी चाल को हम चला देते हैं तेज़ी से, तो ये प्लेटें खुद ही खुद पे खुद ही डल के कंप्लीट हो जाती हैं। ये प्लेटें बनानी मेरी दूसरी वीडियो में है। देखो फ्रेंड्स हमने इस तरीके से ये प्लेटें बना ली है। अब हम बाजू पे यहाँ रख लेंगे, बिल्कुल अच्छे से इसको देख लेंगे कि हमें बराबर ही प्लेटें ये रहनी है हमारी, तो हम बराबर ही प्लेटें डाल देंगे कुछ इस तरीके से। देखो बिल्कुल बराबर डालते जाएँगे, यानी कि एक सार करते हुए इसको इधर उधर से, यानी कि जो हमारे हल्के ज़्यादा हो रहे हैं उनको कम कर लेना चाहिए। तो बिल्कुल बराबर रखते हुए आसान तरीके से यहाँ हमें इकसार करते हुए चले आएँगे और जो हाँ जहाँ को हमारे ज़्यादा है वहाँ हम कम कर लेंगे कुछ इस तरीके से। और देखो हमने अच्छे तरीके से ये सिल लिया है और जहाँ को हमारे ज़्यादा है वहाँ कम करते जाएँगे। तो फ्रेंड्स देखो बिल्कुल पूरी बाजू में हमारे ये आ चुके हैं, क्योंकि मैंने जितने हमारी बाजू कंप्लीट है उसी के अकॉर्डिंग मैंने ज़्यादा लिया था, यानी कि उतना ही जितनी हमारी बाजू है उससे दुगना लिया था मैंने।
देखो इस तरीके से हमारी ये बन के तैयार है। ये वाली प्लेटें बहुत सुंदर लगती हैं बनी हुई, बहुत प्यारी लगती हैं। अब हम देखो कॉलर, ये मैंने कॉलर रखा है सत्रह इंच का लंबाई में, क्योंकि मेरा बी वाला गला है तो इसमें कॉलर ज़्यादा बड़ा लगता है। तो फ्रेंड्स देखो हम इस तरीके से यहाँ पर रख लेना है और रखने के बाद इस तरीके से यहाँ सिलाई लगा लेंगे और सिलाई लगा लेंगे जब फ्रेंड्स हम कुछ इस तरीके से सिलाई लगाते जाएँगे और सिलाई लगाते लगाते देखो इस तरीके से हम बिल्कुल सेम उसी के अकॉर्डिंग बना देंगे और उसके अकॉर्डिंग बनाने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ सिलाई हमने निकाल दी और सिलाई निकालने के बाद इस तरीके से यहाँ पर हमें बिल्कुल अच्छी फिनिशिंग के साथ देखो और अब हम एक पैर की सिलाई लगा देंगे और बहुत ही बढ़िया ये हमारा कॉलर लग जाएगा। तो फ्रेंड्स देखो इस तरीके से हम पहले ही ये कॉलर कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद हमें मशीन पे बस वो सॉरी यानी कि हमें कॉलर को लगाना ही बकाया है। देखो इस तरीके से हमने ज्वाइंट कर लिया यहाँ, यहाँ से हम धीरे धीरे ज्वाइंट करते जाएँगे, लेकिन इस बात का ध्यान रहे कि हमें सिलाई ये सीधे की साइड आनी चाहिए हमारी जो पहले हमने लगाई है। देखो अब हम इसके ऊपर रखते जाएँगे तो ये हमारा फिनिशिंग वाला साइड जो है तो वो ऊपर की साइड आ जाएगा, यानी कि तो वो सीधी साइड आ जाएगा, तो बहुत ही सुंदर हमारा कॉलर लगेगा। तो फ्रेंड्स इस बात का ध्यान रखें कि फिनिशिंग वाला साइड जो है तो हमें ऊपर की साइड लाना चाहिए जिधर से हमारा कॉलर दिखता है, ना कि बिना फिनिशिंग वाला जो नीचे की साइड आना चाहिए अंदर की साइड। तो फ्रेंड्स देखो हमने इस तरीके से यहाँ पर कॉलर लगा दिया है और बहुत ही बढ़िया हमारा कुर्ता बन के कंप्लीट है। देखो अब हम फिटिंग लगा देंगे बस इसमें। इस तरीके से हमारा कॉलर बन गया है, लग गया है। और फ्रेंड्स देखो हमने इस तरीके से यहाँ पर लगा करके कंप्लीट कर लिया और कंप्लीट करने के बाद कुछ इस तरीके से अब हमने यहाँ पर फिटिंग लगा दी है और फिटिंग बहुत ही अच्छे तरीके से हमने फिटिंग लगा दी है। देखो और फिटिंग भी हमने कंप्लीट कर ली, यानी कि लेकिन यहाँ पर ध्यान रहे कि ज़्यादा ही नहीं दबाना चाहिए कपड़ा साइड में, क्योंकि हमने ये कॉलर वाला गला बनाया तो थोड़ा हल्का सा ढीला रहे, फिटिंग के अनुसार हल्का हाफ़ इंच कम रख, ढीला रखोगे तो बहुत ही अच्छा आपकी फिनिश यानी कि ढाल आ जाएगा। और फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से हमने ये फिटिंग भी लगा करके कंप्लीट कर लेनी है, यानी कि कर ली है। और फ्रेंड्स देखो इस तरीके से इधर की फिटिंग भी हमारी लग, लगाने जा रहे हैं, यानी कि लगा रहे हैं। तो फ्रेंड्स देखो इस तरीके से यहाँ पर भी कर लेंगे हम। और ये हमने यहाँ भी ये वाला यानी कि ढाल भी उसी तरीके हैं। ये ये मैं जो निशान लगा लेती हूँ फ्रेंड्स तो पहले ही चौक से निशान लगा लेते हैं, यानी कि हमें फिटिंग का। तो वही फिटिंग का हमें पहले ही निशान लगा लेते हैं तो बकाया बाद में हमें बस मशीन ही चलानी बकाया है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हमने फिटिंग लगा ली है और फिटिंग लगाने के बाद अब हम यहाँ से ये, यानी कि ये मैं जो इस टाइम बना रही हूँ, ये मेरे दावन है। तो मैं इधर से दावन की साइड से बना रही हूँ। ये जो मैंने बनाया है इस टाइम तो ये मैंने चाक बनाया है। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से यहाँ भी फोल्ड कर लिया और फोल्ड कर लिया। देखो इस तरीके से यहाँ पक्का कर दिया हाथों हाथ ही, यानी कि पक्का मैंने इसलिए कर दिया क्योंकि चाक निकल जाते हैं कभी कभी ऐसा होता है तो मैंने इसी अकॉर्डिंग मैंने कि इसको मैंने दो बार सिलाई लगा दी तो बहुत पक्का हो चुका। अब हमने देखो इस तरीके से यहाँ पर इसको चलाते जाएँगे। और फ्रेंड्स ये चाक मेरे बन के कंप्लीट है। फिर मिलेंगे दूसरी वीडियो।